सबिन्दु सिन्दु सुस्कलत्त रंग भंगरन्जितों द्विशत्सु पाप जात जात कारिवारी सैयों तां। ग्रोसांत दोत काल दोत भीतिहारी वर्मदे। वधीयपाद पंकजम नमामी देवी नर्मदे। नमामी देवी नर्मदे। युगोथी भारतनी धर्ती पर वहती सरीता नर्मदे। इतिहासना अनेक वहनोंने लईने वहती महानदी नर्मदा। आपनी धर्तीने सुजलाम सुफलाम बनावती मैया नर्मदा। तीर्थो अने श्रद्धालोंनी प्रेरणा सरीता नर्मदा। इतलेज शिरीमद आदी शंकराचार्य गाई छे। गुजरात, महाराष्ट्र, मध्यप्रदेश, अने राजस्थान ना विकासनी एक अनोखी गाथा लईने वहे छे। नर्मदा मैयाना नीर। तैमाए नर्मदा ने गुजरात नो तो एक अविभाज्य संबंध छे। अमर कंटक्ती निकली ने गुजरातना सागर कांठे समुद्रमा समाई जती नर्मदा परनी विराट सरदार सरोबल डैम योजना आजे विश्वनू ध्याना करशित करे छे। अने तैना बीज रोपनार लोह पुरुष सरदार वल्लब भाई पटेलने नर्मदा ना ए नीर वधावे छे। नेक नेताओना नेत्रुत्वनी साक्षी पूरे छे। तैमाई जेमना आशिर्वाद जेमनी आ योजना माटेनी लगन, जेमनी आ योजना माटेनी धगश, अने जेमना पुरुषार्थे आ योजना ने साकार बनाव्वामा महत्वनी भूमी का बजावी छे। एवा महान संत विभूती प्रमुक स्वामी महराजनू तेमनी शताब दिना परवे विशेश स्मर अर्थाई छे जरा याद करो याद करो आज थी दौढ़ बे दशक पहलाना गुजरात में जियां बारे महिना पाणी लईने वहती नदियों नी संख्या जूज छे वली कच्छ काठिया वाड अने उत्तर गुजरात मी धरा परतो पाणी ना स्तर पण घणा उंडा छे एवा मा वली वर्सादनी अनियमित्ता वच्चे दर त्रण चार वर्षे आउतो दुकाल गुजरात माटे एक मोटी आफत बनीने त्राटकी पड़े पाणी माटे धमाल, टेंकर राज अने पाणी माटे दोडती ट्रेनों पण आपने जोई छे पाणी नी आज़ते आपनों विकास छिन्वियों, लाखोनू पशुधन अने युवा धन पण छिन्वियों अगन वर्सावता गगन अने धगी गयेली धरती वच्चे भीसातो मनुष्य हम्मेशा पाणी माटे वलखतो रहतो आसमस्यानू समाधान लाववानों सव प्रथम विचार आवयो, शिरी सर्दार वल्लभ भाई पटेलने, सन ओगनी सो चेंता अलिस्मा तेओनी द्रश्टी ठरी मध्य प्रदेशना अमर कंटक सरोवर माथी निकली ने, खंभातनी खाडीमा विलीन थती, 1312 किलोमीटर लांबी नर्मदा नदी उपर सर्दारे बारे मास, विपुल नीर लईने वहता नर्मदाना नीर, दुश्कारना प्रभाव नीचे, समये समये, पीसाता प्रदेशो सुधी पहुचाडवानू निर्धार्यों आ माटे जरूर हती एक विशाल बंध नी, आंगे विचारना शरू थाई, सर्दारे आ प्रकल्प माटे नू योग्य स्थल उडखवा एक सर्वेपन कराव्यों, जोके सर्दारना संकल्पनी आ योजना, प्रशासन द्वारा कोई ने कोई कारणों थी ठेलाती रही परिणाम स्वरूपे जे योजनानी दर्खास्त ओगणी सो चेहतालिसमा मुकाई हती, ते योजनानों खात विधी थयो छेक ओगणी सो एक सथमा भारतना ततकालीन वड़ा प्रधान, शिरी जवाहरलाल नहरूना हस्ते शीला न्यास पामेला आ प्रकल्पने, क्यार पछीपन जाजी गती ना मली शरुआतना वर्षोमा गुजरातना मुख्य मंत्रियों, शिरी बाबु भाई पटेल, शिरी माधव सीह सोलंकी, शिरी अमर सीह चौधरी, चिमन भाई पटेल, अने केशु भाई पटेल जेवा अनेके प्रसंगो पात प्रहतनों आदर्या, छता नाना मोटा प्रश्नों वर्गनी समझदारी नो अभाव अने परस्पर नो वैमन अस्या, आवा कप्रा संजो गोमा आ प्रकल्पनी वहरे आव्या, विश्व वंदनिया, संत विभूती, परम पूज्य प्रमुक स्वामी वाराज, आम तो नर्मदाना नीर्मा स्नान करीने, नर्मदाने वधू भगवान श्री स्वामी नारायन थी लईने, तेमना आध्यात्मिक अनुगामियों अने ब्रम स्वरूप योगीजी महराज नो नर्मदाना नीर साथे एक अनोखो नातो रहो छे। इटले नर्मदाना नीर ने तीर्थ रूप मानी ने ब्रह्म स्वरूप योगी जी महराज नित्य प्रार्थना करता हता के नर्मदा योजना द्वारा नर्मदाना नीर वहलामा वहली तके घरो घर पहुँचे ए प्रार्थना साथे पुरुशार्थ करवानो उपक्रम ब्रह्म स्वरूप प्रमुक स्वामी महराजे विशेश वेगवन्तों बनाव्यों समय समय तेमने नर्मदा योजना माटे ठेर ठेर प्रार्थना यगनों करया अने जन जागुरुती नो उपक्रम रचयो इस विसान ओने सोने चुमतेर नियांदर परंपुज्य प्रमुक्स्वाय महाराज लंडन मा बदारेला निमीत्ते हातु के लंडन मंदिर नी मुर्तियों नी पुना प्रतिष्ठा करवानी हती और निमीत्ते यग्न पनद आखवा मावेलो हतो अने यग्न नी अंदर प्रमुक्स्वाय महाराज नरबना देह मंगे यमने धून करिया थी के जल्दी थी आ कारिया शरू सही जाए अने यग्न नी आखवा था कि बद्दाने लाब्त थी भारतमा बद्दाने शांती थासे वरस्तानी पनकेटली पानी नी मुष्केलियों शे पन दूर थी जी अने बदिरीते नरब दाई उनना जे उपन काम कुदू उन्पड़े आप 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 नी आखेनी दूलो ज्राइति यादि जो के डेम नो कामजी शारूद रुध हो नोतु अने पच्छो न पंचस्षी नी यंदर जारे डेम नी जेगा बद्लाईती तेया स्वामी केवर या कॉलनी नी अन्दर आवेला अने ए वखते बद आप एजेगा बदलाया पच्छी अनो खाथ थाव। नसी। तर ए वक्षत प्रमुक्स्वाय महाराजे, पतानी साथ्य पताना इश्टर दिव हरीकृष्ण महाराजे अटले के स्वामिनान बगवान। एमनी जे मूर्ती नानी राखता है, एनू स्थान करावी। पची दून करावी अरिकृष्ण मारार ने स्थान करावी ने, अने कहवे आरिकृष्ण मारार नाते खाथ थाउचे, एटले आपने संकल्प करिया चे, कोई विग्नर ना थाया, अने ठेट करच्छ सुधी आ पान सन ओग्णि सो पंच्यासी, छ्यासी अने सत्यासी, आ त्रोण वर्ष गुजरात नी भूमी माटे कश्ट दायक बनी रहां। आ समये गुजरात नो मोट्टो भाग दुश्काल ना ओडा हे ठाड़ावी गयो हतो। जो के गुजरात नी नर्मदा बंध माटे नी मांग, तालिसमा जेनो संकल्प थयो हतो। एवा आ प्रकल्प ने ओग्णि सो सत्यासी मां बांध का माटे नी लीली ज़ंडी मली। बंध बंध हाता मुख्यत्वे बे फळ मलवाना हता। एक पाणी अने बीजू वीजले। अन्ध द्वारा उत्पादित विजली माथी कुल 57 टका मध्यप्रदेश, 27 टका महाराष्ट्र अने केवल 16 टका विजलीज गुजरात ना फाले जवानी हती। आम बहुजन हिताय, बहुजन सुखाय। आ प्रकल्प ने गुजरात आवकारवा माटे तत्पर हातु। आम मां सौ वेग्द। ए न्याये परवान गिनी साथे साथे प्रश्णो नी पन परंपरा हवे जिशरू थवानी हती। आ योजना मां प्रथम प्रश्ण आवे जिया नर्मदा योजना थवानी हती त्या वस्ता लोकोना स्थानां तरणनो। हजारो वर्शो थी जे जंगल मां ग्रामेन लोको उचरया हता। ते जंगल छूडी ने तेवो ए बिजे जवानू हतु। स्वस्थान साथे लागणी थी बंधायेला आ बांधवोंने बिजी पन एक भीती हती। ए हती पुनर्वसननी। जोके गुजरात सरकारे तेवोने विशेश वलतर अने सुविधाओ आपवानी बाहेधरी पन निष्था पूर्वा कापी हती। अधिवासी लोको माटे घडायेली आ पॉलिसी न केवड तेवो माटे पर्याप्त हती। पर्णतु तेवोनी प्रगती माटेनू प्लेटफॉर्म उभी करना रियाती। आथी आ ग्रामीण प्रजाने स्थणांतर थवामा कशो वांधो नोहतो। पर्णतु वांधो हतो केटलाक असंतुष्ट लोकोने। जेओ गमे तेमकरी ने आ कल्यानकारी योजनाने अटकाववा माठे प्रयत्मशील हाता। आ तत्तो द्वारा उभी कराये ली गेर समझ क्यार एक आक्रमक विरूधमापन परिणम थी। अने आ इतली जटिल प्रक्रिया थी के जारे सरकार्ना कर्मचारियों के अधिकारियों ए पुनर्वसननी कामगिरी माठे एना एवोर्ड माठे एना जमिन संपादन माठे नोटिफिकरशन माठे जारे पोते त्यां जाय डुबिस्तान यंदर तरहे आ असर ग्रस्तों पहले आता कि हम्मेशा इपहली वाद तो आना सहकार तो अपनी वाद बाजू मारे पन गणिवखत तो आमने मार मारता है अने गणिवखत इलोकोने जार सते बांदी देता इवा किस्सा मारा अनुभावनी अंदर छे जुनो सर्गसो काड़ीने विरोध प्रदर्शित करे अने बहिनो माहोल उपो करता आप अरी बड़ोने कानाने आरी ते सरकार पन एकडम लाचार थे गई गेर मार गे दूरवायला ग्रामिन लोको सरकार नी कोईज वात स्विकार वातो ठीक पन सामभळ वापन तैयार नोहता आवी विकट परिस्थिती माथी ज्यारे उगरवानो कोईज आरो नोहतो त्यारे सरकार द्वारा संपर्क सधायो बीए पीए स्वामिनारायन संस्थाना आध्यात्मिक वड़ा परम पूज्य प्रमुक स्वामी महराज नो परम पूज्य प्रमुक स्वामी महराजे तमाम विगतो जानी विगतो जानी ने तेओ ए B.A.P.S. स्वामिनारायन संस्थाना संतो भक्तों ने एक अभूत पूर्व अभियान मा जोड़ावा आवान करियों। आ अर्सा मा तेओ द्वारा लखायेलो एक पत्र आज वातनी गवाही पूरे छे। संतो आयोजनानो पूरो अभ्यास करे औने लोकों ने समझावे जे थी लोकों मा गेर समझन न रहे अथवा दूर थाए। ते अंगेनू साहित्य औने कयास थडोए संतोए जवूं ते अंगे माहीती मेडवी। प्रमुक स्वावी महाराजे बद्दा संतो ने वात करे कि आपने बद्दा गामडे फरवानू शे। लोकों ने बद्दाने साची समझन अपकाने शे। क्या डेम थी किटलो बदो फाइदो थासे। विप्रीत संजोगो रेवा नी कोई व्यवस्ता नहीं। तो पॉन प्र दोचो थावा थी डेमनू काम सरू थाय। चलना 42 वर्ष थी खोरंभे चड़ेली आ योजनानी प्रथम शीलानू आरोपन थय। सन 1908 सीमा। एटलोज नहीं। प्रमुक स्वामी महराजे वल्लब विध्यानगर खाते तेओए योजेला भव्य युवा महोजसवमा उम्टेला विराट युवा समुदायने पाण नर् निगमना चैर्मेन श्री सीसी पटेलने आ युवा महोजसवमा निमंत्रित करीने तेओए खूब रस पूर्वक नर्मदा योजनानों विगते अभ्यास करें। अने युवानोंने पन ते अंगे हाकल करी। आम नर्मदा योजना माटे तेओ विशाल पाए एक जन आंदोलन करवाला गया। आमा गुजरात कार्मा दुशकालना जड़बा मा सपड़ाये लू हतो। लोको पासे जीवन निर्वाहना पैसाना पन सासा होई। त्यारे या बॉंड खरीदवानी हैसित तो क्या थी होई। तद उपरांत 40 वर्ष थी ठोकरे चड़ेला आ प्रकल्प मा थी मुट्टा भागना लोकोंने विश्वास पन उठी गयो हातो। आथी आ योजनामा पैसा रूकवा ए सवने दुसाहस जेवू लागतु हातो। गुजरात सरकारना मंत्रियो निरुपाए बनी गया। इले गुजरातना बदा मंत्रियो आने बदा नी इच्छाहती के आमा जो प्रभूंक स्वाई माहराज भड़े आने प्रभूंक स्वाई माहराज जो आरितेवे पबलीक ने अपील करे। साथे साथे हमना जे बदा हरी बगतों शे हमने बदाने पना अपील करे अने पुझे प्रमुक स्वामी महराज पोते पन जो आपने साहे करे तो हम आपने खणी मदद मड़ी रे नर्मदा निगमना चेर्मिन श्री सनत कुमार महताए परम पूझे प्रमुक स्वामी महराज पासे आप्रसंगे मददनों हाथ लंबावे। नर्मदा परियोजना एक इतिहाशी परियोजना है जैसे आप जानते हैं कि इस परियोजना के लिए एक अंतर राष्ट्रिय और राष्ट्रिय अस्तर पर लोगों ने साजिश किया अंतर राष्ट्रिय अस्तर पर मैं आपसे कहूं तो अमेरिका, जर्मनी, इंगलैंट, जापान ऐसे मुल्क थे जिनके यहां से लोग हजारों की तादार में पत्र भेजते थे शुरुवाती दोर में जब इंटर्णेट नहीं था, ऐसा माध्यम नहीं था, मेल नहीं थे, सब पोजिशन में थे, और इसके अलावा हमारे देश में तमाम ऐसी गैर सरकारी संस्थाएं थी, तमाम ऐसे आंदोरन करता थे, जिनको जमीनी सचाई नहीं पता था, या पता होने के बाद उनकी आइडियालोजी थी, उनकी बिचार धारा थी, कि बड़े बाद नहीं होने चाहिए, बड़ी परियोजनाय नहीं होनी चाहिए, वो हमेशा विरोध करते थे, इसके विरोध में मैं कमूँगा आपको एजुकेशनिस्ट, सिख्षावित, बैग्यानिक, राजनीतिक लोग, और इसके साथ साथ समास से भी, यह सभी लोग इ मुद्दा था, और लगभग सो से ज़्यादा धरने हमारे दफ्तर के सामने हुए, आंदोलन हुए, मैं कहना चाहूंगा कुछ तो हमारे ऐसे आंदोलन कारी थे इस देश के, जिन्हों ने जाकर हमारे देश के दूतावास में, चाहे वो इंगलाइंड हो, चाहे अमेरिका ह वहाँ पर जाकर आंदोलन किया, कुछ ने तो जाके जापान के पार्लेमेंट के सामने किया, येरोपियन पार्लेमेंट ने इसका विरोध किया, तो ये अंतराश्टिये अस्तर पर बहुत बड़ी शाजिश थी कि हिंदुस्तान में ऐसी बड़ी परियोजना ना बने आंतराश्ट्री अस्तरे लोकों मा गेर समझु भी करीने, नर्मदा योजनाने अटकाव वानों, विग्न संतोशी विदेशी संगठनों थी प्रोच्साहित आ विरोधियो द्वारा आंदोलनों, रैलियों अने देखावो वधू प्रबल बन्या सामे पक्षे श्री केशु भाई पटेल अने अन्य बंध समर्थकोना मनमा डर पैठो के आमने आम विरोधुनों वातावरण जामेलू रहशे तो वास्तविक्ता दबाई जशे तेमने लागियू के नर्मदा योजनाने इच्छनारा उनी संख्यापन खुबज मोटी छे, ते पुर्वार करवू अनिभारिय छे आथी, तेओ ए मुंबई मा नर्मदा योजनाना समर्थन मा एक विराट रैली काढ़वानों विजार करयो कार्य कपरू हतू, पगलू जोखम भर्यू हतू, कारण के आ रैली नू योग्यरिते आयोजन अने अमली करण न थायू, तो फजेती थवानी पन पूरे-पूरी शक्यता आती तेओने आ माटे एक सद्धर अने साबूत टेकानी जरूर जणाई आथी आवखते पन तेओ मददनी मांग लईने पहुचया परम पूज्य प्रमुक स्वामी महराज पासे अने आवखते पन प्रमुक स्वामी महराज मदद माटे सज्ज हता प्रमुक स्वामी महराजे आ सघ्णू तंत्र चलाववा बीए पीएस संस्थाना सेंकडो स्वयम सेवकोंने एनायत करया वली तेओनी प्रेर्णा थी जुदी जुदी अनेक संस्थाओ अने विविद समाजों पन आ रेली मां जुडाया स्वामी श्री नी प्रेर्णा थी हजारों हरी भक्तों पन आ रेली मां उपस्थित रहा एटलूज नहीं तेओ स्वयम पन ए रेली मां जय पहुँचया मुंबई मां काला घोडा खाते ए विराट रेली ने संबोधिने तेमने सव मां जोम सीन्ची आप्यू आटला मोटा समूनी अंदर यहां एकत्री थया कि आप सर्वने पंदनिवाच आपने बारतिय चे गुजराती चे कि कदा भी कोई उख़त आपने पाच्छा पड़या नथी पड़वाना पन नथी योजना माटे कदाज परदेश आथ दोई नाक्षे तोपान गुजरात खड़य पगे उखू छे योजना पैसाथी पन अटकवानी नथी कारण के आवदी वस्तु आपड़ा गुजरात ना जीवनों पड़ेली वस्तुज अने आपड़े ने माटे खुब तैयारी राखवारेज इटले आपड़ु प्रदान तन मन्ने धन्ती आजे जोवा मड़ेज अजे गुजरात ना सरकार तमाम पक्षो अने तमाम संस्ताओ जारेमिक संस्ताओ सामाजिक संस्ताओ वे गज़राती गुजरात मों बने भाराष्ट मों बारत मों प्रदेश मा वस्ता दरेक नों आवाद छे के एक दरब्ले आयोजना थवी जोए के मां कोई पकानी अटकायद हवी न जोए अने एक इच पन ओछू न थो जोए बंदनी अंदर अने दमामने आलाप थो जोए अने आवी अपड़ा माजे आज एक संपनी एकतानी या संगर्थनी भावना उत्पन थाई छे एक कायमने माटे आवी अपड़ी संगर्थन भावना रे के आरे पन कोई पन विख्षेप आवे कोई पन बात आवे तो आपड़ू संगर्थन तुटे ने अने अखला जुस्ताने भाव थी हम्मेशने माटे आपड़े करता रिये आ एक यगननी बात थे के आ एक एक राजकिय सामाजिक नी बातों नथी पन महान यगन छे आखा राष्ट ने माटे छे आखा भारत ने माटे छे आखित दुनिया माटे आपड़े तो कहिए छे के आ एक न एदरेक ने माटे छे के आ एक न ए परियानी दरस्टे को थरानतनी दरश्टे को बिजी दिस्टे को आठिक दरश्टे को एक कोई दिवस आ कारी अटक से नहीं एक पुरू थेज रेवानू छे तो आपने आजे खुझे होगी जी महारान ने पन याद करिए एमने आ नरब्द आयोजना पर जता होतां कायम प्रात्ना करी छे इतले संत हम याद की नंखे नहींव घतां नांचे मंही वापने आपने घतनाप आाप दो आप नहीं परातना करिए औने बग्राउतुयादानू आप सर्वन आपने अपने उस आस्रेवाद साथ इतले तो आप सार्क हार स्भान ने कर दारों हम्मिश ने माटे क apert्लो एओ ज़ाओ ए अने आखी पानी व्यवस्ता आते, अमने तु। अने पुद्धा भी हो यह जो यह पानी, आती बदी टाइम पिलाक से, बपनो टाइम, उम्नारां नौ समय हतो, जून महीन हतो, अने बदी व्यवस्ता थे गई, अने अरी बक्तो पाना ग्ना आवया, अठले अठले अटले अ आप आम आ रेली मा लगभग सवा लाख समर्थको एक तृत्थाया समाचार पत्रों मा आ समाचार गुंजी उख्या आ रेली नी सफर्ताये नर्मदा योजनाना समर्थको मा नवो उत्साह उमेर्यों सकारात्मक वातावरन उभू थायों सवनु रदय कबूलतु हतुं के आ रेली नी सफर्ता मा परमपूज्य प्रमुक स्वामी महराज नो फालो खूबज मोट्टो छे जोके रेली नी सफर्ताने कारणे एक हार थवाथी विरोधियो वधू आक्रमक बन्या तेवोए एक नूतन व्यूह गोठ व्यों वर्ष हतुं ओग्णिस्सों नेवोलू स्थाड हतुं छोटा उदेपूर पासे आवेल गुजरात औने मध्यप्रदेश वच्चे नी फेर कुआ सरहद लू अवे विग्णोनी जारों हूं वाद करू छू त्यारे नर्मदा वचाओ आंदोलन आनी अंदर ये मुख्ये विग्ण करता आतू एनी साथे बाबा आम्टे पुदे भढ़्या मध्यप्रदेश नी बॉडर ओरंगी गुजरात मा फेर कुआ पासे जया नर्मदा नदी पसार थाई छे त्यां एमने जड़ समाधी लिवानों निश्चाओ कर्यो एनना ब्या कारण आता एक तो विस्ताफीतों पुनर्वस्चन औने परियावरन नी बाबत औने इवक्ष गुजरात राज्य सरकार एमने बाबा आम्टे नी आय योद्ना एमनों आजे कारस्तान एनी सामें प्रतिकार करवानों एक निश्चे कर्यों एनना बाग रूप एक शांती यात्रा एमने पोते योजी बद्धाज जे समठ्थ को ए फेर कुआ पहुँचे अने आनों आमाता के एमनों सामनों करिते करू सरकारी तंत्र कई बधी जग्याये पहुची वले तेम हतुज नहीं त्यारे ए वखत ना मुख्यमंत्री चीमन भाई पतेल ना कहवा थी प्रमुक स्वामी महराज ने विनंती करी नर्मदा योजनाना विरोधियोंने रोखवा माटे एक जंगी जन आंदोलन करवानू नक्की करवा मावियो तेमा परम पूज्य प्रमुक स्वामी महराजे नानी मोटी अनेक जवाबदारियों उपाडवा माटे बीए पीएस स्वामी नारायन संस्थाना संतो अने स्वयम सेवकोंने हाकल करी अने फेरको आंदोलन वकते जिटला हज्जारों लखोनी संख्यामा लोको इकत्र थायाता एमनी जम्मानी रहवानी वेवस्ता प्रमुक स्वामी महराज एमा कोई उनप आवा दिदी ने ते वकते डिसेंबर महिना नी कारमी ठंडी हती अने त्यांगर जे व्यवस्तावग करवानी तो कोई प्रकार ने त्यां इंथ्रस्ट्रक्चर हतू ने आतो ब 달 स्वयम सेवकों ने रहवानू अधीकारियों ने रहवानू एलोकोंने जमाडवाना एलोकोंनी बीजीims आपने त्या गया त्याहा आपने अस्कूल अपामावी एजे स्कूल साफ सूफ करी ऐने चालू करी एन अब संड़ाज करया इंतiquement 7-1 कर साफ करें और गुजरा थसेक दीज जालू कर्या त्याहा ओड़ाए तच्ज एhin डियुत जालू करीं तो ही लगभग दशिएक दिए सपला जे दिए से ब अन्ने साथे बीजालगबग पंदर एक्संतो पनाता अन्ने वड़ोधराथी युवकों ने सेहन सेक्तरिके लेगेला अने रीते त्या अगर रसूर चालू करेलू अन्ने एमा बापानी सुचना एवी यती के रोज बदाने रोटली शाक के पूरी शाक पूरता मली रे औने ए प्रमाने ए लोकोने सांजे पन भाकरी शाक अत्वातो खिचडी शाक मले आव बदू आयोजन आपडे करू अने बहु व्यवस्तित रिते बदू बनावू अने आपड़ू एवु पन आयोजन करू एवी बापानी इच्छा ए रिते रही बापा ए एना माटे पन बदा सुचनो लखिन मोकल्या एले बापा एकिदू के ना पन आपण आपणे कोईपण संजोगो मा आ कारियमा जोड अने आवी रिते आपणे गुजरात नी सेवा करवी छे पर बापाना अंतर मा तो आजे सेवा करवानी बावना आती यहले बापा ए बहु स्पर्ष्ट कहेलू अने त्या मानों के रोज 2000 मानसनू रसोडू होई एनी सामे जो वधारे कैंक रसोई करवानी थाए अने वधार जरूर पड़े तो आपने संत्ता तरप थी वस्तू लाववानी इमा सेज पन खच्काट नही राखवानो औने बद्धा ने आपने तेहां जमाडवाश ले अने अमने अहकल करे प्रमुक स्वामी है एनी असर फिल्ड उपर एवी थाई के लोको सामे थी आवी ने ओलंटि प्रमुक स्वामी जी गणी मदद करी बापा एक अमने खास सूतना आपेली कि आपने तियां जहिए चिये तो कोई पन घर्षन नो सामनो करवा के सामें दमाल करवा के मारामारी करवा जता नहीं आपने एक साचो संदेश हो कि जे शांति नो मार्ग आपने अपनावी ने अ जे मानो साकट पन थाए एमा कोई एवो प्रसंग उबोना थाए कि जे मा जगडा थाए आपने एक अच्छे के आपने नर्मदा योजना थाए बदा मा एक सारी भावना आवे और तियां जे लोकों आवे बदा राजकिये पक्षो एक साथे बेसी और सामें एक संदेश हो अंदरों अंदरनी फाट फूट घणू मोट्टू नुकसान पहुचाड़ी शके एम हती आथी सव सत्ता धिशो ने नर्मदाना मुद्दे एक जूत करवा अनिवार्य हता आज जटिल कार्य करियों परम पूज्य प्रमुग स्वामी महराजे कारण आ महान संत प्रत्य अहां वहतो राजकारणियों के जे पक्षा पक्षी मां कोई दिवस एकत्र न थाई भाजब, कॉंग्रेस, चीमन बैपटे ने जनता दल, गुजरात नी सरकार ए बदाने अलग अलग चोका, अलग फिरका एम प्रमुग स्वामी महराजे आ राजकारणियों ने एक्त कर्या एमने एवा सपत लेवडाविया, के गुजरात नी जीवा दोरी नर्मदा योजना ने खरेकर जीवा दोरी बनावी होई, तो तमे आने राजकारण थी पक्षा पक्षी थी दूर राको, अने मने एक एता जरापन अप्सोस न थी, के प्रमुग स्वामी महराज माती ए प्र प्रमुग स्वामी महराज एक निर्वेर महापुरुश हाता, तेओ सर्वजीव हितावह हाता, तेमने नर्मदा योजना ना आज जन आंदोलन मा जोडानारा लोकोनी सेवा करी, परन्तु अग्ञान ताने कारणे विरोधुमा जोडायला लोको प्रत्य कटूता ना राखी एमने पण सदबुध्धी आवे, अने साची वात समझाए, ते माटे विविद स्तरे प्रयासो कर्या, एमनी पण संभाळ लिधी। एमने अपना देश वासी होचे एमने विरोधुमा जोडायला कोई गेर संजन के अंदर अंदर मद्बेद होई शके पर एमने अटलो ध्यान राख जो कि एमने कदा तियां जम्मानी तकलिफ के संगवड न होए, तो आपने पन अपना फुट पेके तियां पुचाडी आप जlla के समी्या करें जाए अंपने अंदर और आपने अछोमाध कारी आपण षूट पेकेड पना आप होई और अंपने अपने अंदर के संगात्ता करेंवठ होई चाहक्ई पर आपने भागवण सांभवान जबने समझाया जाए जाय एमने पनना ऑना बाद ना देय हो कित व बज़ा बेसी गेला, आपने जम्मानों पन तेहां जे लोको न परोईड से करलू बज़ा तेहां बेसी गेला नीचे. ए जे मानव दिवाल थाई ए जोई ने नर्मदा विरोध्योंना हजा गड़ी गयां और ए लोको नर्मदा योजना ने रोकवा मते गुजरात नी हदमा एक डगलो पन मुकवानी हिमत न करी शक्यां एनू जे मुख्य कारण होई तो त्या जे जनमेदिनी और जे जनमेदिनी प्रमुक्स्वामी महराजे जे एक मागदसन और जे एक अवाजे बदाने एकत्र करा एनक कारणेज आ योजना बचे सकी एम कईे आम विरोधियोनो फेर कुवानो फेरो पन अफ़र गयो। समाचार पत्रोय आ समाचार सर्वत्र प्रस्राव्या। जैमा तेवोय परम पूज्य प्रमुख स्वामी महराजने पन महत्वनु स्थान आपयो। सन 1922 आवर्षे ब्रह्म स्वरूप योगीजी महराजनो शताब्दी महुत्सव भव्यताथी उज्वावानो हतो। आ निमित्ते परम पूज्य प्रमुख स्वामी महराजे नर्मदा योजना संबंधी गुरु संकल्पने पूर्ण करवा कमर कसी। सामे पक्षे आमने सामने नी लड़तमा निश्फळ गयेला विग्ण संतोशियों हवे विरोधमा बिजोधा वजमावेो। न रहेगा बांस न बजेगी बांसुरी। तेऊ ए नर्मदा योजना माटे जरूरी नाना प्रवाह ने अटकाववाना प्रयत्नो करया। आर सामा नर्मदा योजना माटे जरूरी नाना पूरा पाढणार वर्ल्ड बैंक न अधिकारियों मुंबई आव्या हता। विरोधियो ए आतक नो लाभ लिधो। तेवो ए विस्थापित थनारा आदिवासी लोको पासे प्रचंड प्रदर्शनों कराव्या। आथी गुजरातना प्रशासन ने फरी दह्षत पैठी के क्यांक वर्ल्ड बैंक लोन पाची न खेंचीले। मुख्यमंत्री श्री चीमन भाई पटेल आ प्रसंगे पन दोड़ी आव्या परम पूज्य प्रमुख स्वामी महराज पासे। मुख्यारी चे तेमा इलोको पुतानों हिस्सों आफे एक काम मां आ तमारा सव अनुआयों हमने मदद करें गुजरात उपर बापाना शिर्वाज उत्रया चे त्यारे हमें आगरवदी राया चिये। गुजरात ने माटे तोगी महराज ना बजा संकल्पो आपने दिरे दिरे पूरा करिये शे। एक संखल्पो आपने नरब्दानों पुनातों के नरब्दाय योजना पूरी थावी जोए्ग अन्ने संकल्पो आपने बजाये सुरुश पर पुर्च्पर शिर्वानो आपनाती तुन चे प्रात्ना चे जी रिते आपने करियें चे। आपने दुन्य प्रात्ना नी साथे साथे जे कहीं एक सरकारी योजना आवे ये योजना निंदर परदेश में रहना रहा के देश में रहना रहा ये बद्धा ये महार्थी करिते और ये योजना में जो आपने सर्वे भड़वू और जेथी करिने एक जोगे मानों एक संकल् युजना में बदा लाब ले परदेश नी अंदर खास करी ने बदा रहे यह अपड़ा भईयो छे न किया आपन भईयो छे के मरी नया युजना ने सार इतना सहकारा पे नरब द्या वेलां वेली पूरी थाए आपड़े एक कि नरब दाती आजे आपड़े एक महारा ने प्र अमेरिकाना लंडन ना अमेरिकाना बदा हरी पुकतों अता यह मनी खास एक विश्ष्ट सभा यह पन परमुझे प्रमुश्वाई महाराजे त्या आपड़ो जे सभानों मंच हतो त्या आज गोठवे ली अने ते वगते बापाय जात्ते त्या आपड़ा ने अपील करे ल अने आपड़ी सेवाच अपड़े गुजराती तरिके अने त्या परदेश फश्चे शे बगवान आपने कई सक्ती आपी शे त्या बईश्वाई आपड़ा ने अपना देश माटे यह माटे स्वामी वो राजी था शे आपड़े योगी पापाना सत्तावरी निमेते आ सं सतत विचरतीया संत सरिताए गामो गाम सवने आकार्य मा नाणा किया मदद करवा अनुरोध कर्यो Charity Begins at Home सनोगणि 103 मा प्रमुख स्वामी महराजे B.A.P.S. संस्थावती एक करोड रुपिया आ श्री निधी कुम्भ मार पन करया तेवोना आ पगलाए लोको मा आ प्रकल्प मा जोडावानो जुवालो भो करयो आम परम पूझे प्रमुख स्वामी महराज अने अन्य समर्थकोना प्रयतनो चालू हता पन छतां गुजरात माटे 1904 नू वर्ष वस्मू पुर्वार थयू विरोधियो ए बिछावेली जाल कारगत निवडी वर्ल्ड बैंके लोन पाची खेंचीली थी तद उप्रांत विरोधियो द्वारा पेटिशन फाइल कराई दाज्या उपर डामनी जैम सुप्रीम कोटे पन आ कार्य पर स्टेव ओर्डर नो चुका दो आपयो बंधनी उचाई मांड ऐसी दशाउंश त्रण मीटर थाई हती अने आ अनधारियों विघन आवी पहुँचेऊं जो के परम पूज्य प्रमुक स्वामी महराज संपूर्ण स्वस्थ अने श्रद्धावान हता के साचा देवले घंट वागशेज आथी तेवो ना प्रयतनों अने प्रोचसा हन्तो चालूज रहा क्यारे कयू पगलू लेवूं एनी सूज तो तेवो मां अनुखी हती तेवो पार्खी गया के अत्यारे गुजरातनी प्रजामा बढ प्रेर्वूं अत्यंत आवश्यक छे तेवो ए ठेर ठेर जाहेर सभाव मां आ माटेनी आहलेक जगावी आश्चर्यनी वाद तो एछे के उगणी सो छन्नूमा सुरेंद्र नगर खाते उजवाएली पोतानी छोत्तेर मी जन्म जयंतीना मंच उपर्थी पन तेवो आ योजनाने समर्थन आपवानू चूक्या नहीं कुरुक्षेत्रना मैदानमा भगवान श्री कुरुष्ने भगवद गीता उद्बोधी आ घटनाने याद अपावे एवा आशिर्वाद स्वामी श्रीना मुखेथी सरी पड़या आपड़े तो नरवदानी वात्तों हां भरिये छे नरवदा आवसे के चोक्कस वात्षे मना ना थी पन ये नरवदा वहली आवत्ती न थेनू कारंच सामे बिजा विरोध पन्चे आपने जुए छे कि ए प्रमाने पांड़ों ने पांच जाता वने पांच नो एक संपतों एक राग तो एक रुची यादी तो भगवान इमनी साथे बढ़या औने कवरव नी साथे दुद्वेद नी साथे आखी दुनिया नी इली स्वत्ताईनी पासे यादी पैशो होतो अने बहुत विरोधेने करियो पांड़ों नो पांड़ों वाको वार्थयो नहीं यादी नो कारण के पांच बहिनो संपतों अने बगवान इनी साथे आथा येम जो आपने आगंबे नरपदानू कारियर में भिगना छे पन जो आपने आखी गुजरात प्रजानों एक पक्षनी मारा मारी चे नाज जातना भेदनी मारा मारी चे आ मारो दर्ण मारा दर्ण आ वातों चे आजे नरब्दा जो लावी होई तो बज्दा बेदों मुकी ने नरब्दाज मारो धर्म चे नरब्दाज मारो कारिया चे अनि मारे करवा में जो आओ आपड़े थे तो आप Сंप रहे हैं वजरत नों एक माने माते तैयार थशे तो काम थशे आग कोई वियानू ना थी आपनों पोता नूसे तो ए बजानी अंदर आपनी लावु छे पानी आपनी पीवेश्यापडा माते झें आपने पोते पोता ना जात में नथी आकाम करशो एवा एक राग था गुजरात नो नाना मोटा मजूर लेवर विजानों तो थी है आपने बदा वाद करिये विचार करिये पन तमे आपने जुवार उभाता है गामों गाम्ती मानस उभाता हो और आपने अन्दर एववे काम करो तो करिश्त शे बुद्धिशारी मानस हो छे सारा विजापन कारिये करता हो छे सामाजिक बदा है एक विचार थेन करवानूं छे दरेक रिते आखो शांसो जम युद्धनी अंदर चारे बाजू थी आपने नी आयोजन करों तो पशी आपने युद्धमा जीता है तो ये खुण ने ब्याशीरिये तो कही ना था है एम आवधो आयोजन कर दरेक मानस जनी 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 सक्ति छे जनी जनी आफस संपती छे जनी पासे गुद्धी छे जनी पासे देश सक्ति छे ये बधाय पुत्प shouting रिते जो काम करशे तो आ काम सरो परी थे शारू थे आज बगवान प्रात्ना एज करिये छे, या बदा दिश्कार छे बदाना निवारन थाई, अने सरोपकार शांती दशे, ये माते बगवान सरोने बढ़ा पे एज प्रात्ना। पुनह आरंभमाते प्रार्थना करवी, अने बीजो अत्यार सुधी मा थाईला कामकाजनु निरिक्षन करवो। संतो घनावदा हाता, हरी भोक्तो हाता, दो अवास थातो है, पर बापा एक एक वस्तू पूछे, आकी लाइन बापा पूछता हाता, और बापा की तू क्या सालंकूर क्या हुआ हो आमा, पर बापा बापा पानी आऊ से, त्यां सुधी बध्धुज रूट बापा ये संतो चाल हाता, पानी पढ़ता वो एंदर अस्ता पन सारानी, त्या पन बापा उत्रया बधीजवस्तू सम्झा पसि यहां गल जे इलेटरिक अउत्पन थावान ये लट पन्धावन एदि कर बान होतो, त्यां आज बापा के जवशे, त्यां अगल गया ने त्यां एक एक मैंने कायम पुच्ताया था क्या डेम बनी जशे एफ पानी जशे एफ पानी मर्से एफ केटली सीचाई नी सगवर मर्से तो एब धी महीती में आपी त्यारे एमने पन थोड़ू आस्चेर थतो दुदू कि आ तला बदा लोको ने पीवान पानी आपी सका शे मने तो आस्चे परम्पूजय प्रमुक स्वामी महराजे नर्मदा तटे पधारी ठाकोर जी ने सरीता स्नान कराव्यू। नर्मदा मैयानी महापूजापन करी। महापूजाना अंते तेओ भावार द्रथाई धून साथे के टलाक महत्वपूर्ण संकल्पों कर्या। शुब संकल्प स्वामी के पहला ये करिये के सुप्रीमनों श्ट्री आनिंग पर जे लागेलों चे वहलमा वेली तके ये श्टे उठी जाए औने जल्दी आनू काम पूरू थाई। विजो संकल्प स्वामी श्रे करियो के विगनों जेटला कोई छे जहना तरब थी छे एने सदवुधी आवे औने विगनों दूर थे जाए। जो संकल्प स्वामी के आखा गुजरात ने पाणी मरतो थाई। त्रणे दिशानी दर पाणी मरतो थाई। अन्य राज्यों ने पर नानों लाब थाई। विजरुनों लाब पर न अन्य राज्यों ने थाई। गुजरती साते आखा भारत मां अन्य राजों नी सुखा कारी थाई, यह ओपन स्वामी स्वामी स्वांकलब गेड़ो, चोथा स्वामी के भारत आखाने लाव थाई, अवा चार स्वांकलबों करी और स्वामी एकाग रथाई, और मुर्तिमा रथाई, और प्रात्ता मां आधी नर्मदा पुनर्वसन अधिकारी श्री वी के बब्बर ने एक भाय सतावतो हतो के अहीनी ग्रामीन प्रजाने पुनर्वसननू वडता रपाया पचीपन जो ते आरकम व्यसनों दूशनों मा खर्ची नाक्षे अने तेओना विकासना स्थूड चिन हो प्रत्यक्ष नई थाए तो खोटा आक्षिपो थाशे आजूखमने निवार्वा तेओ ये विननती करी परम पूज्य प्रमुक स्वामी माहराज ने अने हमने तरत जीज वक्तेज बजा संतो ने श्वामी जी जाकें क्या लोको जनावे विसात मा तमारे साधूव मुकलवा शंतो मुकलवा अने व्यसन मुक्ती नों आक्षो ए लोको नों कारिकरम घड़ी कड़वो शतत तव जाता रहूं अने तेने एमाँची मुक्त करव एक सांधेन तेर तूटे ए न्याये अधिकारियो समक्ष एक वधु प्रश्न आवयो अधिकारियो ना प्रयत्नो आ प्रश्न ना उकेल माटे पन वामना पुर्वार थाया या नरवदा डेम थावा थी बे पुराना मंदिर डुभी जाता था अफेश्वार अवे अफेश्वार जरा उंचू एक्सो आट मीटर रहा तूँ तू परन बहु दूर्गम विस्तार महातू कार्ण के तिया महरास्ट्र मध्यपदेशने गुज्जात्र नी बाडर एक ज पॉमपरार पासेयमने डिजाइन पन एप्रूग करावी औने काम सबूग कराईगों कम नसीबे जे दूर्गम विस्तार हो अने कारण के जे काई मुश्केलिये से काम बरोबर थातून हो तों एने कारणे त्याना स्थानिक महन्त ये बहु नाराज थ्या अने छेवट तर अने छेली वाद करी के जो तमें लोगों काई सुद्धारों नहीं कराओ तो हमें आज बद्धिव अटकाव अमार्टे पना अंदोलन करसू शी बबबर पोते जाते गया इमने समझावाया पन एक ना मेर ना थाया परम पूज्य प्रमुक स्वामी महराजे पोतानी हाजरी मा अटलाद्रा खाते एक बैठक योजी जैमा पुनर्वसन कमिश्नर वी के बंबर अने हाफेश्वर महदेव मंदिर ना महंत पूज्य मोहंदास जी महराज उपरांत अधिकरुत संतों ने पण एकत्रित कराया बापायमना कुप समझाया प्रेम थी अने मिटिंग नी अंदर महंद स्री ने पूछवा मायू कि आपने लवात तरीके प्रमुक स्वामी महराज ने वच्चे राखेजी मध्यस्ती तो तमारुशु मानूचे महराज आपनी इच्छान को अने खरेखर एजे महंद स्रीयता प्रमुक स्वामी महराज ने मध्यस्ती राखता हुए तो मारे काई बोलूद नथी जे कैसे बद्दू मने मानिया शे अटलेस पछी स्वामी को क्या मंदिर पूरू थाए प्रातिश्टा थाए यां सुदिनी के जवाबदारी के क्या मैं हमें उपाड़ी जे अरितना पछ प्रमुक स्वामी महराजे ते यां से पूछिए काम करवानू छे बद्दू पछे आपड़े बदी स्वीकारी बदी स्वाबदारी के बदी आको प्रोजेक्ट यहम आपनू मंदिर था पुआ जृतना अगर चलावानू होतु एले मने एक उखत प्राउंग स्वामी मने प्रशन पूछयो मने कि तू तियां चाहिए शे इले मैं के लिए मिह कंदू कै स्वामी जा लिए में में इना शाइच के प्रमुक्स्वामी महाराज ना रदैनी अंदर पोता नू के पार कोई न थी एम क्या के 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 पोता नू अंदिर हुआ तिया वधर अधियाना पू बीजुवए तिया रहु नहीं परनों तो यह के जवाबदारी ले दी चे तो एक भगवान नी सेवा तरीखे एने सतत ए पोत महाराज ना हस्ते ए मंदिन नी तिया प्रतिष्टा तिवक्ते करवामा ते लेख खास महान स्वामी पोते पड़ दा रहा ता अनि महान स्वामी ना हस्ते ज तिया पछी प्रतिष्टा करवामा आवेली आम जे प्रकल्पने परिणाम सुधी पहुचाडवामा सरकारी अधिकारियों ना प्रयतनों ताचा पुर्वार थता हता ते कार्य संपन्न थयूं परम पूज्य प्रमुक स्वामी महाराज ना प्रयतनों थी परम पूज्य प्रमुक स्वामी महराज नुँ व्यक्तित्व खरे खर अजोड हतुं आथीज नर्मदा योजनाना कार्य मा जोडायला धुरन धरो समयान तरे तेओनी पासे दोडी आउता कारण के स्वामी शिरीना आशिर्वाद तेओने अनेरी हूफ नो एहसास कराओता अने मुझ्जिवन माथी मार्ग काठी आपता वली ज्यारे ज्यारे महानू भावो अने पदाधिकारियो प्रमुक स्वामी महराज ने मलवा आउता त्यारे नर्मदा डेमनी वात अवश्य तेओ याद कराओता स्वामी श्रिये जणावियू के अमे गामडे गामडे घूमिये छिये पाणी विना टडवडता लोको, खेडुतो अने पशुओनी पीडा अमाराथी जोई शकाती नथी ए माटे नर्मदा योजना थवीज जोईये, करण के ते गुजरात नी जीवा दोरी छे सुप्रीम कोटे आ न्याय प्रक्रियाने जल्दी आगड धपावी जोईये अने लोकोंनू दुख दूर करवूं जोईये हाँ, परम पूज्य प्रमुख स्वामी महराज नो अंतह करण परम पवित्र हतों, तेवो द्वारा बोलातो एक एक शब्द लोकों प्रत्यनी लागणी माथियोत भवतो हतो, निस्वार्थ हतो अर्सामा सुप्रीम कोर्ट द्वारा निर्णय लेवायो के टूंक समय माज चुकादो जाहेर करवो विरोधियो व्यूहात मकरिते आगण वधता हता चुकादानी आगल-ागल तेवो ए मोटी संख्यामा रैलियो काढवी शरू करी सामे पक्षे प्रमुक स्वामी महराजे जन जागरुती लाववाव उप्रांत भगवान ना चर्णे अरजी नाखवी शरू करी तारिक 22 जान्युवारी 119 आजे महलाव मंदिर नो मूर्ती प्रतिष्ठा विदी हातो साथे साथे आजे नर्मदा केसनी सुनवनी पण शरू थावानी हाती आथी परम पूज्य प्रमुक स्वामी महराजे आ मांगलिक प्रसंगे नर्मदा योजना माटे संतो भक्तो साथे प्रार्थना करी तारिक अढ़ार फेबरुवारी 119 आनते सुप्रीम कोटे चुकादो आपयो विरोधियोंनी मैली मुराद आवखते पन बर न आवी आने चुकादो नर्मदा योजनानी तरफेण मा आवेो परम पूज्य प्रमुक स्वामी महराज अत्यन्त प्रसंग थाया बंधनी उचाई 85 मीटर सुधी लईजवानी परवानगी मली मन्जिल सुधी पहुचवा मजल हजू पन घणी कापवानी आती पन चुकादाना सकारात्मक परिणाम थी लोको मा नवू जोम रेडायू सरबोच न्याने का हमारा जो आडर आया आदेश आया वो अपने आप में एक जलसांसादन पर योजना के लिए बहुत बड़ी मिसाल थी पूरी दुनिया के लिए इतना बड़ा आडर इस देश में सरबोच न्याले ने दिया नर्मदा योजनानू कार्यपूर्ण थवामा कोई कचाश रही न जाए तेनी स्वामेश्री हम्मेशा पूरे पूरी कदर राखता सोय केडे दोरो चालियो आवे एम परम पूज्य प्रमुक स्वामी महराजना जीवनना प्रत्येक प्रसंगे भगवद आशरानों बढ सतत पढ़गातू रहतू सामेपक्षे एक पची एक मलती निश्वरताओए विरोधियोंने वधू आक्रमक बनावया तेवोए हवे नवो पैंतरों रचियो जेना भाग रूपे तेवोए एक घातक शस्त्र छोडियों जे खुबज मोटू नुकसान पहुचाड़ी शके एम हतूं जोके जवाब माँ परम पूज्य प्रमुक स्वामी महराजे पाण ब्रमास्त्र छोडियों हमना ताजेतर माँ आपड़ा प्रधान अमेरिकानी यात्राए गया त्यारे त्या इंटरनेशनल रिवर नेटवर्क नामनी संस्था आ बधाना दोरी संचार परदेश मां थी थाए छे अहिया जे कार्यक करे छे तितो मात्र मोरू छे तेरे एमने इमनी वेब साइट उपर एक पत्र मुक्यो ये भारतना वड़ा प्रधान अमेरिका मां आवे छे लाखो लोकों ने बेघर बनावती या योजना ये योजना इमने मानव हीत मा अटकावी जोई ये येनो विरोध करतो पत्र भारतना वड़ा प्रधान ने तमे लखो अमे वेब साइट पर आपत्र जोयो बनने मित्रो थोड़ी वकत तो मुझणा कि अवे आतो वड़ी पाछू नवू कैंक विदेश मा एक पच्छू चड़ीतर चालू करियो छेंग अमने पच्छी अमे गया पुझे इश्वर स्वामी नी निश्रामा कईव के स्वामी अमारी मुझवन आचे त्या प्रकारनू चड़ीतर चाले छे अन्ने एकत दिवस मां प्रजान प्रशाथ न मुर्खा नते बदन विचार करें आपणी प्रजाद दुफीर नाथा है ये प्रजाने अपने आरिते समझीने आवस्तु नियंदर न लेवातां एना वाक्यों में एनी द्रमजाद नियंदर एनी खोटी वातों नियंदर आपने फसावनी जरू नथी पर आपने एनों संपुर्ण विरोध करवानों के कैचे खोटू जेते लम्ना जेम कई हूँ एम एक एक वस्तु एक एक मानस यॉल्ज़ान वाक्यों मुक्रेव कराएनो जे के गरे घर हैंधर आपने कोटूं परिवार हुए अपना मीतरे लेवेसरं इनली आपार्यवन दोस्तारे गुजराती जे समाज होई एमाँ पन जाई ने ये गुजराती समाज ना भईयों ने कहीं ने आपने ख्याल नहीं होई कि विरोधना पक्षो वड़ा पत्रों वड़ा प्रधान पर लखावा निकड़े लिया इंटरनेशनल रिवर नेटवर्क संस्था त्रण हजार करता पड़ ओछा पत्रों मिलवी शकी येनी साइट उपर बावन हजार करता वधारे पत्रों अने ये शक्तिनू प्रेणास्तोत्र पुझे बापाच आम प्रमुक स्वामी महराजना प्रयासो थी अमेरिका मा वस्ता भारतियों अने गुजरातियों मा जाग्रुती आवी विराट पाए सही अभ्यान चालियों अने त्रण हजार नी सामें बावन हजार सहियों भेगी थै विरोधियों ना प्रयत्नो वामना पुर्वार थया अधूरामा पूरुं तारीख अधार ओक्टुबर बेहजार ना सुप्रीम कोट द्वारा बंध संबंधी बेचुकादा जाहिर थया एक बंधनी उचाई तातकालिक धोरणे नेवु मीटर सुधी लईजवामा वांधो न थी बीजू पर्यावरण ने पुनर्वसन ना मुद्दे परवानगी मेडवयाबाद उचाई 138 मीटर लईजवामा हरकत न थी गुजरात मा आनंदनू मोजू फरीवलियों सन बे हजार एक परम पूज्य प्रमुक स्वामी महराजे पारखी लिधु हातूं के विरोधियों द्वारा वारे वारे चोडातूं पर्यावरण ना मुद्दा रूपी शस्त्र, राष्ट्रिय अने आंतर राष्ट्रिय स्तरे तर्खाट मचावी मुके छे आथी तेओ ए संतो भक्तो द्वारा ओगणिसो सत्यासि थी व्रुक्षा रोपन अभ्यान शरू कराव्यों हतूं पत्रो प्रवचनों द्वारा पन आ अभ्यानने वेग तेओ ए आपयों हतों तेओ द्वारा भक्तिनु स्वरूप पामेला सहजानन्द वन अने शिरीजी नर्मदा वन जेवा अभ्यानों ये लाखो व्रुक्षो नू वावेतर करिऊं तेओ ना मन मा स्पष्ट हतूं के परियावरणना नामे फैंकवा मा आवता शस्त्र ने व्रुक्षा रूपन रूपी रचनात्मक ढाल थे खाल दूं आथीज ओग्णी सो सत्यासी मा आरंभायला आ अभ्यानने तेओ बेहजार एक मापन धीलू पढ़वा देता नहता आफे कामकाज मातेक करिये चा घर hun जल बेगार गाल थे लिस सत्र ने एक लिए टाल वर बटो जाएं मिटाल हुआ है अर सामा माननिय श्री नरेंद्र भाई मोदी गुजरातना मुख्य मंत्री तरीके चूटाया सव प्रथम तेओ आ संबंधी त्वरित निर्णयों आप्या तदु परांत विविद स्कीमों द्वारा नर्मदा माटेनू भंडोल वधार्यू तेओ परम पूज्य प्रमुक स्वामी महराजना आ योजना संबंधी पुरुशार्थ अने लगावने जानता हाता आथी नर्मदानों एहवाल आपवा अने ये संबंधी आशिर्वाद लेवा तेओ समयांतरे स्वामी श्रीपा से आवी जता बेहजार बेनी सालमा बंधनी उचाई पंचानों मीटर पहुची रेवाना नीर हवे अमुक विस्तारों मा पहुचवाना हाता एना भाग रूपेज आ नीर प्रथम वकत साबरमती नदीमा आवी रहा हता मुख्यमंत्री श्री नरेंद्र भाई मोदी ये नक्की करियों के आ नर्मदाना नीरने वधाववाना खरा अधिकारी तो प्रमुक स्वामी महराज छे आथी आ विधी तो परम पूज्य प्रमुक स्वामी महराजना हस्तेज थवो जोईए आथी मुख्यमंत्री नी विनंतिने माना पिने स्वामी श्री आ प्रसंगे उपस्थित रहा अने वेदोक्त विधी पूर्वक साबरमती मा नर्मदाना नीरना वधामना करया जैं बालक माटे प्रत्येक खबर ठालव वानू ठाम पोतानी मातानो खोडो होय तैं नर्मदा योजनाना समर्थको माटे दरेक समाचार समर्पित करवानू सर्नामु हता परम पूज्य प्रमुक स्वामी महराज तारिक 39 जून 2003 माननिय श्री नरेंद्र भाई मोदी आवी जैक लागनी साथे अमदावाद खाते परम पूज्य प्रमुक स्वामी महराज पासे आवी पहुँचिया तम्हें एवा बाड़कनी कल्पना करीशे कि जैने माने मलवानी उतावल होए बलक तो होए अंछताय मलवानों बेड़ना पड़े अन्हें मला आए कि पड़नी तम्हें कल्पना करीशे होँ तेरे पड़नों अनुभाव करूशे के बड़िया महातो नर्वदा डैमनी प्रगती न समाचार प्रमुक स्वामी महाराज न आपपानी इच्छाती आवे होतो के नर्वदानों डैमनों काम केटले पहुँचुशे अन्हें काम केम चाले से कारण नर्वदाने महाटे गुजरात ने विश्वा आखा माँ जागरण या अहलेक प्रमुक स्वामी ये जगावी है ती अन्हें नर्वदानों काम से जटके एटले मने चिंता थाए के प्रमुक स्वामी नी तबियत न बगड़े तो सारो फोई जे प्रमुक स्वामी ने चरणों मा निवेदन करूछो के सो मिटरनों काम पूरू थाई गेगो प्रमुक स्वामी महराज न आशिरवाद प्राप्त करवा माटे नों मने अउसर मलेो जीवनने धन्य मानों छो जैश्वाम नाराण परम पूज्य प्रमुक स्वामी महराज क्या एक काचू न कपाए एनी पूरे पूरी तकेदारी राखता हाथा डैमनी उचाई वधारवा पुनर्वसन्ने गति आपवी आवश्यक आती आथी तेओए भलामन करी पुनर्वसन्ना निर्देशक शिरिया फ्रोज एहमद ने मैं देखता हूँ मेरे अठाईस साल के कारी में नर्मदा नियंतर प्राधी करन के सबसे पहले परमुक स्वामी महराज ही हमको ऐसे संत मिले उनके विक्तित को देखकर ऐसा लगा कि मैं ऐसी जगे पर पहुँच गया हूँ कि मेरे जो पुदेश हैं नर्मदा को पूरा करने के पूरे हो जाएंगे वह ऐसा लगा उनके विक्तित को देखकर उनकी बिनमर्ता को देखकर उनकी करुणा को देखकर और जो दिप जोती थी उनके अंदर वो एकदम से ऐसे खीचने वाली थी और यह लगा मुझे कि मैं बहुत ही अच्छे जगे पर मुझे भगवान ने भेज दिया है तो मुझे याद है कि परमुक स्वामी महराज से मुल परमुक स्वामी महराज ने हमसे कही जो मेरे दिल को छूगया और मुझे और काम करने के लिए प्रोसाहिद किया वह बात यह थी जब परमुक स्वामी महराज ने कहा कि यह परियोजना आप जानते हैं कि सौराश्च में और कच्छ में लोगों को पानी पिलाएगी कि लोग वहां से प्लाइन करके जा चुके हैं क्योंकि पानी की कमी थी तो मुझे बहुत ज्यादा हिला के अंदर से रख दिया और इसके बाद ही ये मादचीत होने के बाद मैं मानिय मुखमंत्री आदर्डीय नरिन भाई के पास गया पन्मुक स्वामी महराज उन संतों कि श्रेडी म का अशिर्माद ही बहुत काफी था स्वामी जी का जो आचरण था जो करेक्टर था वो करेक्टर भाईचारगी का था सन 2004 मा बंधनी उचाई पहुँची 110.64 मीटर उचाई वधता 1200 मेगावाट विजली उत्पन करवानों लक्षांक सिद्ध थयों सन 2006 मा विजली अन्य राज्यों ने पन पावा लागे आथी ए राज्यों नो पन सहकार मलवा लागे सन 2006 मा डैमनी उचाई 121.62 मीटर थै हवे गुजरात ना खुणे खुणे पाणी पहुचाडवाने शक्यता वधवा लागे तारिक 9 मार्च 2006 ना दिवसे माननीय श्री नरेंद्र भाई मोदी डैमनो बांधकाम पुनह शरू करावा केवडिया कॉलोनी पहुचया अहीं थीज तेओए परम पूज्य प्रमुक स्वामी महराज ना आशिरवाद मिलववा फोन करयो 6 दिवस पचीज इटले के तारिक 15 मार्च 2006 ना रोज श्री भुपेंद्र सीह चूडासमा सारंग पूरावया पुष्प दोलोज सवनी सभामा तेओए परम पूज्य प्रमुक स्वामी महराज ने अभिवादान जली अर्पता कहिूं चेर्मेन तरीके सुप्रीम कोट मां कायम माट जयने बेशु आमपण मारो व्यवसाय वकिल आतनों तो एकले अनो जेतली वार हुँ गयो एकली वार बापा ना आसिरवाद देने गयो के बापा आमा थी जल्दी थी विजय मुक्ति अपाऊ जो आवा सुन्दर मजाना आयोजन मां अमे स्पस्ट पने मानिये छे के आव जेकरी थाई देऊ छे ये बापा ना आसिरवाद थी थाई देऊ छे अमने समय शक्ती सदबुद्धी बापा ये आपी छे हुँ आजे जहेर मां राज्य सरकारवती विनंती करू छोके आवीन आवी सदबुद्धी आवी शक्ती प्रजा कल्यानना कामों माटे अमने आपे आप सोने राज्य सरकारवती जैस्वमिन आ रहा हैं आम समग्र गुजरात माटे सुखद समयावयो हतो। परंतु सामे पक्षे बांतकाम शरू थायाना केवल आठ दिवस पछीज। एटले के तारिक सत्तर मार्च बेहजार च्छाना बंध विरोधी तत्तोए कामकाज अटकाववा एक मरणियो प्रयास आदर्यो। उपवासना आंदोलन रूपी शस्त्र द्वारा सरकार ने भीसमा लाववानों प्रयत्न करयो। विवाद वनस्ता रिव्यू कमिटी ओफ नर्मदा कंट्रोल अथोरिटी नी तेर मी बैठक मोलावाई। राजस्थान, गुजरात अने मध्यप्रदेश ना मुख्यमंत्रियों उचाई वधारवानी तरफेण माहता। एनी सामे केंद्र ना बे मंत्रियों अने महाराष्ट्र ना मुख्यमंत्री विरोध माहता। त्रण विरुद्ध त्रण नी टाई पड़ता बंधुनू बांधकाम फरी अटकाववानो प्रयास थयो। आतारीक हती 15 एप्रिल 2006 नी वज्ज्रा घात समो आप्रहार गुज्रात माटे असाहे हतो। परम पूज्य प्रमुक स्वामी महराजे असरकारक पगला लिवा शरू करया। तेवो ज्यां ज्यां विचरता त्यां त्यां जाहिर जन्ताने आंगे जागुरुती आपी धून प्रार्थना कराओता। ज्य जातना नाद जातना भेद, विजू, तीजू, संप्रधाईना नहीं त्यारे गुज्रात नाचे मानीने अपड़े एनो जिटलो सहकार अपाए। जे सरकार कारिया वुपाड़ुचे बदाय वुपाड़ुचे एमा आपनो सहकारे आपनो जे रिते प्रात्ना करवी पसे प्रात्ना भगवन पासे करवी प्याहाँ चे विजूचे दूर थाई एमनी बुद्धी शारी था विरोध्योंनी अने आपनो कारिया जे छे एमा कोई जातनों विगन्ना वेन संपून पूरु थाई याए विरिते आपनो बावना करवी अने पोताना पूजा पाटनी अं प्रात्ना भगवन पासे करवी प्याहाँ चे विगन्ना चे दूर थाई एमनी बुद्धी शारी थाई अने आपनों चे कारिया छे एमा कोई पाटनों अधूरु रहनी अने बढ़ मड़ी आने गुजरात आखू आपने आज एक थाई उसे और आपने बदा एक थाई ने लिग शे डिजिए नैंने बाटन कारी वहाँ परातना कुई एक बाटन लेकोला तको पाटने एक रहे प्रहू हदू कारु बनुद्धाने जोने बातना आपने धीर इपूरु मजट्थ यह कोई आ भट्न ह dinheiro थाई एक शारी पिरे यहाँ थार कार्वान येक लिगां कुम, बने आविग्ण दूर था हूँ जोए, बने आविग्ण दूर था हूँ जोए, प्रात्ना करिये शे, एने माटे आपने थोड़ी दून करिये, कि दून एवी करो, कि पला बजाने बुद्धी शारी थे जाए। आविग्ण दून छे आपने तम्हें मंदों जे आपना मंदों चाले से जदे कामा, बाढ मंदर, किश्वर मंदर, योक मंदर, महिला मंदर, सत्संग मंदर, यह बद्धा दर दोज आपने आपने दून जाने मंदर भेगां था एतने करवानी है। इजना ने वेग्मले तेव परांत, विरोधियोंने पन सद्धी जागे, ते माटे परम पूज्य प्रमुकस्वामी महराज हम्मेशा प्रार्थना करता। पुरुशार्थ अने प्रार्थना रूपी हलेसाओ द्वारा तेवोए आयोजना नौका ने सतत वेगा पे वहतो जब मैंने उनसे बात किया और पताया कि इस पर्योजना को जब 2006 में हमारी प्राधी करण ने इसकी इजाजत दी उचाई बढ़ाने की जो आज बिजली पैदा हो रही इसके तुरंत बाद ही जबलपुर हाई कोट में एक केस कर दिया गया एक याचिका दायर कर दी गई कि जो भी प्रमिशन दिया गया है जो मंजूरी दी गई है उसको खारिज कर दी जाए प्रमुक स्वामी महराज ने कहा मैं भगवान से प्राथना करूगा कि आपकी वहां भी विजय हासिल हो मेरे लिए इतना ही काफी था क्योंकि वह कोई राजनीतिक आटमी नहीं थे कोई वह अ ज्यानी की हैसियस से और एक अधिगारी की हैसियस से लेकिन मैं बहुत जादा संतों पर विश्वास करता था जो अच्छे संत है और जो सच्छे संत है और उसमें पर्मुक स्वामी महराज को पहिरी मुलाकात में मुझे लग गया कि आपके अंदर वो भुड है आपके करेंगे तो हमें जरू सफलता मिलेगी बीजे मोर्चे नर्मदा कंट्रोल अथारिटी ना निर्णे ना विरोधमा श्री नरेंद्र भाई मोधी ये पन विरोधियों नूज शस्त्रा अपनाव्यों तेओ उपवास पर उतरी गया ते वक ते नर्मदापे मोधीनों स्वामी ने फोन आयो अने किदू के बापा के बे जीवस्ती जे चिंता आती ये बदी टड़ी गई छे आपना आशिरवाद थी अने स्वामी किदू के हूँ पन खास स्वतत प्रार्थना करूछू कि अत्यारे पन विग्न बदा टड़ी ज सारू थाई आगर उपर पन काम सारू थाई आपनो पूरुशार्थ बहुचे खुब यश्मडे एवी स्वामी एमने भावना ने प्रार्थना आशिरवाद रजू करिया के जे समये आखु गुजरात हाजर होई आखा देशनी अंदर जे प्रसारित थतु होई एनी अंदर पन तमाम साधू संतो अने सामाजिक आगेवानों नी वच्मा पन मोधी साहिब नी इच्छाय भी रेती थी के प्रमुक स्वामी माहराज पार्णा करावे कारण के एक व्यक्तित्व हुवतु के जेने नर्मदा माटे संपूर्ण पोतानु जीवन प्राण रेडियो छे यह राजकीय वैमनस्य गेर मारगे दोर्वायला संगठनों अने आयो जित अप प्रचार जिवा प्रचंड विरोधी परिबळों सामेपन विजय प्रजानी जोली माज जिलायों तैनू एक महत्वनु कारण हतूं प्रजा हितना पक्षमा हता एक भगवन मैं रहनारा निर्मण रदयना संत वर्ष बेहजार बार प्रकल्प पूर्ण थवानी अणी परहतो परम पूज्य प्रमुक स्वामी महराज ने जिग्निया सा जागी के डैमनू काम केटले पहुंचियों तेवो ये पुनर्वसन निर्देशक श्री अफुरोज एहमद ने फोन जोड़यों तो जिन्होंने फोन किया था उन्हें बताया कि प्रमुक स्वामी महराज थोड़ा आस्वस्त हैं और इस वज़े से आपको याद कर रहे हैं और फोन पर ही आशिरवाद देना इसलिए चाहते हैं कि बांध की अभी एक उचाई और बाकी है और वो उचाई पूरी हो जाए जिससे की सौरास और कच्छ में पानी चला जाए प्रमुक स्वामी महराज ने कहा कि यह जो उजाड़े जा रहे हुए लोग गरीब आदिवासी परिवार हैं इनके लिए भी बेहतरी से पुनरवास होना चाहिए मैंने बताया स्वामी जी मैं सब इस साब काम को करने में ही देरी हो रही है और इसी वज़े से यह सब काम को पूरा अंजाम देने के बाद ही जो है बांत की उचाई बढ़ सकी है प्रमुक स्वामी महराज ने कहा कि आज लाखों करोडों लोग नर्मदा के पानी को पी रहे हैं जिसके लिए उनका सपना था लेकिन आज यह सपना है Baye Qa Qa hi a Global archetype 3 मेरे लिए बँधी धरोहर है इसलिए मैं बहुत परभावीथ हुआcopat और इसलिए इस पत्र को मैंने मोशने रखा हूए यह पत्र मैं बहुत बड़े संपन से भी जर्द समझता हूं वर्ष हतु सन 2004 नो योजिना अंतिम तबक्कामा पहुची हती पण अंतिम परिणाम सुधी नहीं जिया धुरंधरों ना हाथ टूंका पड़ता त्या स्वामी श्री ना आशिरवाद कमाल करता जैनो अनुभाव योजिना ना अंत सुधी सौने थतो रहो जब 2014 में हमने गेड लगाने की इजाज़त दी हमारी प्राधिकरण ने उस समय भी मुकदमे हुए उस समय मुकदमे हुए और वो मुकदमे ऐसे हुए जबलपुर हाई कोर्ट में की जो पर्मीशन दिया गया है इसको निरस्ट कर दिया जाए अब यह हालात मेरे लिए बड़े खतरनाक थे ऐसे हालात में हम सरवोश न्याले में हमने आवेदन दिया कि यहां पर विचारा धीन है बान का पर्मीशन का जो मामला है इस लिए इस के अंदर ही जब हम सुप्रीम कोर्ट जाते हैं वहां पर निड़े होता है कि हाई कोर्ट इस मामले की सुनवाई ना करें वो आदेश लेकर हम तुरंथ जबलपुर हाई कोर्ट जाते हैं और हमको सफलता मिल जाती है कि इस पर रोप नहीं लगेगा तो मैं मानता हूं कि भगवान स्वामी नारायने पोताना जीवनकार दर्म्यान आध्यात्मिक जागुरुतिनी साथे साथे अनेक सामाजिक कार्यों पन करया हा था। अच्छाए तेवना उत्साहने बेवडावयो हतो। प्रभु सेवा अने गुरु भक्तिना किनारा वच्चे सर्ती आप प्रमुक सरिताये समये समये आप्रकल्पने प्रेरणा पियूश पाया हा था। आरोग्य, शिक्षण, राहतकार्यों, आदिवासी उतकर्ष, बाल युवा संसकार, महिला उतकर्ष प्रवृत्ती, संस्कृती अभ्यार, व्यसन मुक्ती अभ्यार, महा मंदिरूना देश विदेश मा निर्माण, अवीरत गामडे गामडे विचर, अने अन्य अनीक विध लोक सिवाओ वच्चे, दिवस रात तेओ रटन अने जतन करी रहा हता नर्मदा योजनानू, एमनी भग्येज कोई प्रार्थना, अने मोटा समारोह एवा हशे, के जैमा तेमने नर्मदा योजनानू नीज रोकिन ना हो, सुमच्छकछनक्र, चक्रवाद चक्र शर्मदे, अधी अपाद पंक जम्नमामि देवि नर्मदे, पदीय पाद पंक जम्नमामि देवि नर्मदे महाग भीर नीर पूर पाप दूत भूत लम द्वनत समस्त पात कारिदारिता पदा चलम जगल्ए महाब्ये रुकण्ड सुनु हर्म दे तवदीय पाद पंक जम्नमामि देवि नर्मदे तवदीय पाद पंक जम्नमामि देवि नर्मदे गतंत दैव मेभयं त्वदंबु वेक्षितं यदा मुरुकंडु सुनु शोनका सुरारि सेविकं सदा उनार भवाब्धि जन्मजं भवाब्धि दूख वर्मदे सन बेहजार सत्तर सरदार सरूवर योजना अंतिम तबक्कामा पहुची माननीय वडा प्रधान श्री नरेंद्र भाई मोदीना हस्ते आ डैमनो लोकारपणविधी संपन्न थयो नर्मदाना नीर हवे गुजरात ना गामडे गामडे पहुच वाला गया आउ सरेपन प्रमुक स्वामी महराज ना पुरुशार्थ अने प्रार्थनानी स्मृतियों सवना रदय अने आखोंने भीनी करी गई आदर ये नरित भाई मोदीनी ने जब देश को समर्पित किया तो उस समय मुझे बड़ी याद आई प्रमुक स्वामी महराज की कि आज हो होते तो और भी ज़्यादा खुश होते कि उनके आशिरबास से आज ये देश को समर्पित हो गया और इस परियोजना के लिए जो अथक परियास किया आज हो साकार हुआ सत्यमेव जयते अंते सत्यनो जय थयो नर्मदाना नीर शेक छेवाडाना मानवी सुधी पहुँची गया नर्मदाना नीर पामनारा एक करोडो लुको अने तेमनी आवनारी पेढ़ियो नर्मदा मैयानी वंदना साथे प्रमुख स्वामी महराज ने वंदना करता रह शे पुर्वो चेर्मेन ने राजेना मंत्री तरिखे जहर माहुँ बापानू रून स्विकार करूछ प्रमुख स्वामी महराज ने बहुत बड़ा आंदोलन खड़ा किया है और उसके लिए आज की पीडी ही नहीं आने वाली पीडी भी प्रमुख स्वामी महराज की रूनी रहेगी बनने नर्मदा विभाग संपालो चे हमें चौकास कहवा मांगे चे के नर्मदा योजनामा सौथी मोटू योगदान होई तो ये पुझे प्रमुख स्वामी महराज ने बहुत बड़ाज आने हूँ प्रमुख स्वामी महराज ने प्रातना ने आशिरवाद ने ये शापू तो ये ये थार्च प्रमुख स्वामी महराज हमारे लिए प्रेड़ा सुरोग थे और हैं और रहेगे प्रमुक स्वामी महराज के आशिरबाद से जिसकी वज़े से मैं समझता हूँ कि हम सफल हुए हर जगे पर सफल हुए गुजरातना नर्वदा योजनाना निर्माणना तारे मा एना अंदोलन मा शाहिद कोई भी घटना से कि जे मा प्रोज्य प्रमुक स्वामी सीधा इन्वाल न थाया बहुचा लोगों न खबर सुए बारीक मा बारीक विगत पुष था था अंदर्वदा योजना माटे सगुलू था है, सारी निते था है, पोतानी नजम नीचे था है पर पोताना ध्वारे था है उनई, जेनी क्षमता चेहना द्वारा था है इस शवति मोटा लोग संग्राह कटा था आजे प्रमुक स्वामी जाहा अचे त्यां अंदर्दा योजनाना परिप्रुनों सवती मोटो संतोष पुझे प्रमुक्स्वामि महाराज्या अंदर्दा योजनान खर्मूण।